यह अपना राइस का सेकिंड वीडियो है राइस गाल मिज यह भी इंपोर्टेंट है सेकिंड पेस्ट पड़ रहे हैं अपन और सिलियो और आईजी और इसकी फेह में लिए से साइडो मीडी डिपटेरा यह जो राइस गाल मिज है यह अब पहले तुम आपको दिखाना जाता हूं राइस गाल मिज यह इस तरह की होती है और इसका जो ओर्डर है वो डिपटेरा है फेमिली सिसाइडो मीडी है ओके यह है यह भी राइयलो स्टेम बोरल के बाद इस वन इस आलसो ए सेकंड इंपोर्टेंट पैस्ट इस पैस्ट इस एंडेमिक एंडिस्टिबूटेर तुमोस्ट पार्ट आफ इंडिया इट इस ए मेजर पैस्ट इन तेलंगा न नोर्थ कोस्टल रिजन अंदर प्रदेश इ अब आपने इसके करेक्टर्स पढ़ेंगे कैसी होती है यह फ्लाइज फ्लाइज मोस्कुटो लाइक एंडिस थी तु थी पैंड फाइप एम एम लॉंग फिमेल हैज ब्राइट ओरेंज रेड अब्डोमन स्विफ्टर एंड रेड इस टेलिसकोपिक बोडी स्विफ्टर तेज़े से उड़ती हैं मेल इस डारकर एंड इसमालर एडल्ट लोंजिविटी इस थी तु फाइप डेज मिंस जो एडल्ट है वो थी तु थी फाइप एम एम लोंग होते हैं अपन इजीली है इसको धंग से दिखनी पाता है धंग से देखेंगे तब है यह दिखाई दे गी एक्स हाल लेट सिंगली और इन ग्रूप्स टू टू थी शिक्स जस्ट बिलो रबो दा लिगूर डैट इस ओन दा लीफ ब्लेड और लीफ सीथ यह देखने की चीज है इसके अंदर कि एक्स कहां देते हैं ओन लीफ ब्लेड और लीफ सीथ सिंगल पीमेल लेज अबाउ 100 to 300 एक्स एक्स केशे होते हैं और रेडिस एक्स हार रेडिस इलोंगे एक्से अन थी तू 5 जे फिर इसकी जो लारवा होती है उसको अपन है मेगत कहते है। मेटल्स, रडिरिद्ट आप वर्डख़िज आप्टर्समाँफल्स Labadenadis, C6C पर्डड्समाप्ट कुछ स्थू प्लान आपस्यो, सर्छोल्समा decíaेड मेरस्योंप भे निसेट मेरी स्थू और इसके symptoms कैसे होंगे, the symptoms of attack are hollowitis, to pale green cylindrical tubes in the tiller, is known as gall और silver suit, ये इसका एक important symptoms है known as galls और silver suit, and just like onion suits, bearing a tip of green and after these galls are modified, leap seed, leap seed की तरह से ही modified हो जाते है various subsidiary tillering, if infested early growth period, the pest infested tillers, even nursery, nursery stage पे भी कभी कभी शुरू हो जाते हैं, but prefer tillering stage, infested tillers, don't bear pennicles, जो tillers, gall में से infested होते हैं, वो pennicles, pennicles नहीं लेते हैं, at pennicle initiation stage, the maggots can not cause damage, only one larva developed at a suit in topics, remain throughout dish development, inside the gall, larval duration is 15 to 20 days, the full-grown larvae is 3 mm, long and pale in color, ये लार्वा के बारे में अपन ने बात की, pupation के बारे में बात करेंगे, pupation at the base of gall, but pupil ringle up at the tip, projecting halfway out, pupil period is 2 to 8 days, the gall dries up after fly emergence, it expands its entire larval and pupil period inside the single tiller, अब अपन इसकी बात करेंगे, adult की, the fly gets active at the onset of monsoon, complete 1 to 2 generations breeding, और returning like grasses, ये ये नहीं होते हैं, तो फिर grasses के उपर ही बीडिंग कर लेती है, अब आपन इसके management की बात करेंगे, management में सबसे जो पहला है वो है, avoid late transplanting, in endemic areas, early planted creep crops as care, past, दूसरा selection of varieties, varieties का अपन selection करेंगे, और इसके बाद में है, अपन seedling को है, chlorpyrifos के अंदर dip करेंगे, और फिर इसके बाद में जो larva है, दा लार्वा नेचुरली पेरासिटाइज भाई, प्लेटीगेस्टर और आइजी, मेंस दे रे एफेक्टिव लार्वल पेरासिटोईट्स, अद प्रोपी, क्रोस्टेस, मेरी फिसकस, फिर इसका ETL लेवल है, किस लेवल पे अपन है, इंसेक्टिशाइट का, अपन स्प्रे अप्लाई करेंगे, नर्सरी लेवल पे है, वन गाल पर मीटर स्क्वाई, और में फिल्ड ग्रोप के अंदर है, तेल्डूंग स्टेज भे 5 परसेंट अफ होती नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ भी अपन है, अप्लाई करेंगे, फोरेट 10 जी, 60 ग्राम, और कार्बो फ्यूरान है, 3 जी, लगबग, एड़ दा रेट अप्टूंड ग्राम्स, फिर अपन फिल्ड के अंदर, 10 तो 15 डेज पर फोरेट को अप्लाई करेंगे, फाइब है, कार्बो फ्यूरान, कार्बो फ्यूरान 3 जी, एड़ दा रेट ओफ 10 केजी पर, एकर इन एंडेमिक एरिया, तो इस तरह से, जो अपना सेकिन पैस्ट है, राइस का इंपोर्टेंट पैस्ट है, वह है, राइस गाल मिज, तो इसको भी है अपन, इस तरह से मैनेज कर सकत है, यह अपना सेकिन वीडियो है, अब आपन है, मैं आपको प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ यू से भी बताऊंगा, नेक्स जो अपने वीडियो है,